हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू आवर शेनल फ्रेंट्स आज के वीडियो में इस्पेसिली डिस्कस करेंगे यूपी पॉलिस उन्चार्जर पांसाओ और सथ भरती से रिलेटेड डेडिकेटेड वीडियो हमारे उन फ्रेंट्स के लिए जो कि अभी भी घर वैटें इंतिजार कर रहे हैं मेडिकल पर्स ट्रेंग डेट का तो फाइनली फ्रेंट्स भरती वोट की तरप से एक फैक्स नोटिश जारी कर दिया गया है ठीक है जो कि फ़र्ष बैच में गए कैंडिडेट्स का प्योपी से रिलेटेड है अभी आप थमनेल पर देख रहे हूंगे कि नोटिस आने के बाद अब कब तक जो है आपकी प्रेक्रियाई स्टार्ट कर दी जाएंगी और सेकेंड बैच में कितने कैंडिडेट्स जाएंगे और अभी आप नीचे सरकल में देख सकते हैं पीसी वर्ती 2018 हाई कोट का आदेश दरकिनार कर शेना नायक ने जारी कर दिया था अप बहुत ही अच्छी होने वाला है आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको शेयर भी कर दीजिएगा चलिए स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स आप सभी के बहुत ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे और जैसे कि आपने इस नोटिस के बारे म देख भी लिया होगा आपको यूटूब पर भी बहुत सारी वीडियो प्रॉइट कर दे गई होगी लेकिन यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाली है और आप सभी के सारे शवालों का जवाब इस वीडियो में प्रॉइट किया जाएगा जैसे कि यह आप सभी के हित के लिए ही होगी तो बने रहीएगा चैनल के साथ अगर आप यह सी काइन डेट है तो जूड़ जैए चैनल के साथ और यह नोटीस आप देख सकते हैं 20 जनौरी को यह नोटीस फैक्स है ठीक है जो कि भरती बोट की तरफ से यह फैक्स यह कह सकते हैं इमेल क सब्सक्राइब को क्या होना है और जो इनका playing यह तो मतलब हो गया कि जो मेंदिकल पर्ट करींद परिक्रियाइ वह करा लिए थैढिए आप समझ रहे ना अब जैसे 41,520 में हुआ था कि अभी उनका P.O.P. समाब्द भी नहीं हुआ था तब तक कैनिडेस्ट को ट्रेनिंग के लिए भेज दिया गया तो हमें भी लगता है कि इस बारी भी ऐसा ही होगा अगर ऐसा होता है तो आपका जो मेडिकल पार्ष ट्रेनिंग है वो कब तक कर अबन रही है यह आपके लिए इंपोर्टेंट है तो बागी यह फर्स्ट बैच वालों के लिए तो इसमें आपके लिए ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है तो चलिए फ्रॉंट जान लेते हैं कि सेट बैच का मेडिकल पार्ष ट्रेनिंग कब तक होगा उसके बाद से एक रिलेटेड क्यूस्टन आ रहे थी कब तक मेडिकल पर स्ट्रेनिंग होंगे तो फ्रेंच देखिए कहीं न कहीं यह अब आसर जताया जा रहा है जैसे यह फैक्स जारी हुआ है तो आपकी भरती प्रिक्रिया जो है सकेंड बैस से रिलेटेड वह मार्च में स्टार्ट कर दिय जाएगा ठीक है अगर थोड़ी देरी होती है तो मार्च लाष्ट टक जो है आपके मेडिकल स्टार्ट कर दिये जाएंगे और अप्रेल तक जो हैँ आपके यह सारी प्रिक्रिया चलेंगी दैन आपका जेटीसी जो है स्टार्ट किया जाएगा हो सकता है कि मैम मंध भी आपका बीच जाए जेटी से स्टार्ट होते होते लेकिन हाँ आप मान के चलो कि जो आपका मेडिकल से रिलेटेट सारे प्रक्रियाएं हैं वो मार्च लाफ से स्टार्ट कर दिये जाएंगे और अगर ऐसा होता है तो जल्दी आपको इन दिनो फैक्स नोटिस एक देखने को मिलेगा जैसे कि फर्स्ट बैच के लिए नोटिस है था से मोही नोटिस ठीक है तो आप सभी अगर को अगर इस से रिलेटे पेर तान नहीं होना है और अगर हम बात करें कि सकेंड बैच में कितने करिने रेट जाएंगे तो हम आपको यहां साब साब बता देना चाहते हैं कि भरती वोट की तरफ से IFC कोई भी इंफॉमेशन नहीं आया है कि सकेंड बैच में सारे से ब पिर उनके साथ PSC भी करिने डेट जाएंगे उनका जो अभी योजना बहत तरीका है उसी की एकोर्डिंग अभी काम किया जा रहा है लेकिन हाँ ये जरूर कहेंगे कि भरती बोट की हो सकता है पूरी कोशिश रहेगा अगर उनको हमारे अभियान से कुछ इफिक्ट पड़ा होगा तो सारे शिविल वाले करिने डेट को बुलाएंगे अगर वो चाहेंगे तो PSC वाले करिने डेट भी ट्रेनिंग पर जा सकते हैं तो वो नोटीस के आने के बाद जो है देखते हैं अगर ऐसा वो नहीं करते हैं तो फिर हम सबको एक साथ आकर जो है इसके खिलाफ अव्यान भी चालू करना होगा उठाना होगा अपनी आवाज पहुचाना होगा तभी कुछ हो सकेगा आप समझ रहे ना बातों को अब देखिए आपको बहुत तरफ से कुछ करवाना है तो वेट करते हैं नोटिस का देखते हैं क्या प्रक्रियाएं होती है अगर भरती बोर्ट सिविल पर पियसी को बुलाते हैं क्योंकि अधर इस्टेट में भी आपकी रेनिक सेंटर खाले हैं करा सकते हैं अब तो कोई नाइटिन का भी कोई बहाना नहीं है वेक्सीन भी आ गया है ठीक है तो इससे रिलेटेड कोई भी प्रोब्लम्स नहीं होने वाली है और जो कैनिरेट प्यसीक है मैंने अभी आपक आपके लिए नेक्स वीडियो आईए क्योंकि वह बहुत जादा परिशान है इससे रिलेटेड तो अब आप समझ रहे होंगे कि हम क्या कहना चाहते हैं और क्या हमने अभी कहा है ना क्यूंकि उनकी प्रक्रियाय जो है अभी तक चेंजेस नहीं हुआ है अगर आप देख र कुछ रहें कि भाईया उन्होंने कहा और कोई बात हो जाए समझ रहें ना तो आई होप कि अब आप इतना समझने के लिए काफी है तो अब देखिए नेक्स जो आपकी बात आती है यहां यह आर्टिकल आपने देखा ही होगा ग्रूप में प्रॉइट किया गया था हमने कि अगर आप ग्रूप से जूड़े होंगे तो आई होप कि आपको यह पता भी होगा अगर नहीं जूड़े हैं तो अगर आप टेलिग्राम से चलाते हैं तो सिंप्ली सर्च करिए यूप पुलिश आल इन्फोर्मेशन आपको ग्रूप मिल जाएगा आप ज्वाइन कर लिज इंडिडेट्स पर चलाया और यह पीसी भरती दो हजर अठार याने कि आपके भरती से रिलेटेड नहीं है एक तालीश जर पांसो बिस क्योंकि ग्रूप में ऐसे बहुत सरे क्यूशन आ रहे थे कि मैं में इसका एक्स्प्लेन कर दो तो यह तालीश जर पांसो बिस भरती स इसको दरकिनार कर जो 25 बटालियन पीसी के सेना नायक ने अपना आदेश जारी कर दिया था जो इलहाबाद उच नियाले का आदेश था उसे भईया इन्होंने दरकिनार कर दिया था यानि कि इन्होंने यह समझा कि भईया आम उच नियाले से भी बड़े हैं और इन्होंने अपना आदेश उस कैनी रेट पर जारी कर दिया था साथ या बहरती को मेडिकल के अधार पर निवक्ती देने से भी इंकार कर दिया गया था इसके खिलाब दाक्रिर अमारना याचिका पर कोर्ट ने सकत रुक अपनाते हुए सेना नाय को तलब कर दिया है और अंकित कुमार और बिल्कुल सही किया है ठीक है और अंकित कुमार की याचिका किया आदेश नियाय मूर्ती अब देखिए हुआ क्या था क्या पूरा मैटर था याचि क्या कहना है कि वह 2018 की पूलिस हुआ पीएसी कॉंस्टेवल भरती में शामिल हुआ था लिखित परिक्षा और सारी मानक परिक्षा में तो यह समझ में नहीं आता जब डीवी पीएस्टी में उस का इंडिरेट्स का हाइट कैसे नाप लिया गया जब उसको मेडिकल में ही बाहर कर दिया हाइट को ही लेका तो आवास मतलब हाथ तो उनके उपर ही उठना चाहिए कि भया आपने कैसे किया यह सब तो ऊसीको बात ऊमंदल बात लेकर यह सारी परिक्रिया चल रही है उसका diesem सफल रहा लेकिन मेडिकल टेस्ट में अशील देट्स का जो है जो भी आदेश था इस सेना नायक ने दरखिनार कर दिया था तो इसे को लेकर फिर से तलब किया गया है तो आई होप कि अब आप समझ गये होंगे इस भरती को लेकर और जो भी सेकेंड बैसे रिलेटेड देखिए यह तो अच्छी इंफोमेशन है कि कम से कम उनका लाज दे तो परता चला कि प्यूपी समाप्त हो जाएगा मई में यानि कि मई से पहले आपका मेडिकल प्रस ट्रेनिंग जो है इस्टार्ट कर दिया जाएगा आप से भी को बिल्कुल भी परशान नहीं होना है तो फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक कर देजिए अपने दोस्तों के साथ थैंक्स वर वाचिंग ठीक्या